जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल NAV SHIKSHAN पे स्वागत करता हूं। बच्चों आपको पता है इस समय मैं आपको मॉडल पेपर सॉल्व करा रहा हूं। जो बच्चे इस समय क्लास सेवन में हैं वो राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा यानी कि Nmms की परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि उनका फॉर्म इसी साल आएगा और उनका एग्ज़ाम कई राज्यों में एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर तक होगा। और जो बच्चे इस समय कक्षा आठ में पढ़ रहे हैं वो प्रधानमंत्री यशस्वी छात्रवृत्ति योजना और साथ ही साथ श्रेष्ठा छात्रवृत्ति योजना की तैयारी कर सकते हैं। तो जो बच्चे नए जुड़े हैं वो कृपया प्लेलिस्ट से जो इसकी एलिजिबिलिटी है, एज है, ये सब चीज़ें जाकर प्लेलिस्ट के जो स्टार्टिंग वीडियोस हैं उनको ज़रूर देख लें कि छात्रवृत्तियाँ हैं क्या, ठीक है। और देखिए मैंने ऑलरेडी इसके कई प्रश्नों का मॉडल पेपर है जो कि Santosh Kumar Khare sir, Shailendra sir, Sanjeev sir, Shyam Prakash sir द्वारा बनाया गया है, ठीक है। और ये प्रैक्टिस के लिए बनाया गया पढ़ो पढ़ाओ पब्लिकेशन द्वारा। तो आइए, मैंने ऑलरेडी इसके विज्ञान के सामाजिक अध्ययन कई प्रश्नों को बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है उसे कृपया जाके देख लीजिएगा। आज से मैं देखिए गणित के प्रश्नों को हल करने जा रहा हूँ। ये काफ़ी देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये जान लीजिए बच्चों कि ये जो सवाल हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, जब भी आप कोई नौकरी के एग्ज़ाम भी देने जाएंगे या आप आईएएस का एग्ज़ाम देने जाएंगे उसमें भी इस तरह के सवाल आते हैं, तो आपकी तैयारी बेकार नहीं जानी है, ठीक है। कई बच्चे सोचते हैं कि पता नहीं हमारे राज्य में आएगा कि नहीं आएगा। पहली बात तो इसमें जान लीजिए प्रधानमंत्री यशस्वी योजना, श्रेष्ठा योजना, ये सभी राज्यों के लिए है। कई दूसरे राज्य के, बिहार के या कहीं के मैसेज करते हैं सर हमारे में है कि नहीं, ठीक है। तो ये सभी राज्यों के लिए है बच्चों पेपर, ठीक है। और जो Nmms है वो भी हर एक राज्य के लिए है, पैटर्न पूरा सेम है, अलग अलग राज्य अपने ढंग से कराते हैं, लेकिन यशस्वी और श्रेष्ठा की पूरे देश में एक साथ परीक्षा होती है, ठीक है। पहला प्रश्न आपको दिख रहा होगा, निम्नलिखित पांच भिन्नों का आरोही क्रम होगा। हाँ, एक चीज़ कहना भूल गए बच्चों कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है तो कृपया आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपके छोटे भाई बहन हैं जो कि नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो वो नवोदय के वीडियोस जो हैं उससे जाकर उनको आप ज़रूर ज्वाइन करा दीजिए। लगभग दो हज़ार बच्चे उसमें जुड़ चुके हैं, ठीक है। तो इसको देखिए हमें कर, क्या करना है, आरोही क्रम में अरेंज करना है। तो इसका सिंपल सा तरीका है कि हमें जो संख्याएं जो संख्याएं दी गई हैं उसका हमें क्या करना है, उसका हमें लसा निकालना है। तो हम संख्या जो नीचे डिनोमिनेटर में है यानी कि हर में है, ठीक है। तो ले ले पाँच आठ चार पाँच छः, ठीक है। तो हम देखिए यहाँ पर सबसे पहले पाँच से ही काट देते हैं, यहाँ एक आया, ये आठ, जो नहीं कटेगा उसको वैसे ही छोड़ देते हैं, फाइव वन जा फाइव और ये छः। अब हम क्या करते हैं कि दो से काट देते हैं, टू फोर ज़ा टू टू ज़ा वन और ये तीन, फिर हम दो से काट देते हैं पुनः, ठीक है। तो ये हो गया टू टू ज़ा फोर वन वन और थ्री। देखिए अब सभी अभाज्य संख्या आ गई हैं, तो लसा हमें निकालने क्या करना है, संख्याओं को आपस में गुणा कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए मैं क्या करूँगा, फाइव टू ज़ा टेन कर दिया, इसको दस रहने दूंगा ऐसे ही, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अब बारह को दस से गुणा करना आपको पता है, बस एक जीरो बढ़ाना होता है। लसा हमें पता चल गया कि एक सौ बीस आ गया। अब देखिए हमें क्या करना है कि हर एक संख्या के नीचे एक सौ बीस लाने के लिए सोचना है कि किस संख्या से हम गुणा करेंगे कि वो संख्या आ जाएगी। ये देखिए ऐसे है तो कक्षा पाँच के लेवल का, एक मैं बता देता हूँ, बाकी आप कर लीजिएगा। जैसे कि अब देखिए यहाँ पे हमें एक सौ बीस हर एक आ, हर के या डिनोमिनेटर के नीचे लाना है, तो हम क्या करेंगे, इसको पाँच से भाग दे दीजिए, ठीक है, एक सौ बीस को, तो फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेंटी आए, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, यानी कि हम चौबीस से गुणा करेंगे ऊपर नीचे, ऊपर नीचे चौबीस से गुणा करेंगे तो भिन्न पे कोई असर पड़ता नहीं है। एक मैं करके दिखा दे रहा हूँ, गुणे चौबीस बटा चौबीस, क्यों? क्योंकि हम इसको देखिए एक से चौबीस एकम चौबीस, चौबीस एकम चौबीस, तो हम एक से ही गुणा कर रहे हैं। तो ये देखिए गुणा किए तो कितना आ गया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर टू ज़ा एट, नाइन्टी सिक्स, ठीक है, नाइन्टी सिक्स बटे एक सौ बीस। इसी तरह से सभी का आपको क्या करना है, एक सौ बीस से भाग दे के सभी को निकाल देना है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका दूसरा वाला पैंतालीस बटा एक सौ बीस, सी वाला आ जाएगा आपका तीस बटा एक सौ बीस, ठीक है। फिर डी वाला आ जाएगा आपका बहत्तर बटे एक सौ बीस और ई वाला आ जाएगा आपका सौ बटे एक सौ बीस, ठीक है। अब ये देखिए हमें पता चल गया, देखिए हर अगर एक समान है यानी कि डिनोमिनेटर अगर एक जैसा है, ठीक है, तो हम आसानी से आरोही क्रम को कर सकते हैं। तो इसमें सबसे छोटी भिन्न वो होगी जिसका न्यूमरेटर यानी कि अंश सबसे छोटा होगा, ठीक है। तो यहाँ देख रहे हैं तीस बटा एक सौ बीस सबसे छोटा है, तीस, देखिए तीस, सभी संख्याओं में तीस सबसे छोटा है तो सी पहले लिख लिए, ठीक है। इसके बाद देखिए तीस के बाद देखिए पैंतालीस है तो पैंतालीस बी के लिए है तो बी को लिख लिए। पैंतालीस के बाद देखिए ये डी आ रहा है, बहत्तर आ रहा है तो हमने डी को लिख लिया। इसके बाद देखिए नाइन्टी सिक्स आ रहा है तो ए को लिख लिया, और आखिरी में देखिए सौ सबसे बड़ा आ रहा है तो ये हमने ई को लिख लिया। तो जो सीरीज बनी सी बी डी ए ई, तो हमारा ये किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में ये है। तो आपको पता चला कि आंसर इसका डी क्यों होगा। कुछ बच्चों प्रश्न काफ़ी मज़ेदार हैं इसके, ठीक है, और काफ़ी लेवल हाई है उनका। क्वेश्चन नंबर थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको आप ध्यान से सुनिएगा कि कैसे उसे हल हमें करना है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न नंबर दो आपके सामने है। आ, सूची एक के प्रश्नों को के मान सूची दो में दिए गए हैं, सही मिलान का विकल्प होगा। अब देखिए ये कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस हैं, प्रतिशत के कॉन्सेप्ट्स हैं, कुछ दशमलव के कॉन्सेप्ट्स हैं, तो ये हमें देखिए आने भी चाहिए ऐसे भी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू को मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे करना है। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं कि दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत ले रहे हैं। तो आपको पता है बच्चों की प्रतिशत मतलब क्या होता है, प्रतिशत मतलब होता है एक बटा सौ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दशमलव जीरो पाँच को हम लोग गुणा करेंगे एक बटा सौ से, क्योंकि देखिए प्रतिशत इसके साथ लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या करते हैं हम कि दशमलव हटा देते हैं, ठीक है, आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा, ठीक है। ये देखिए नीचे सौ आ गया। अगर दशमलव के आपके कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है तो मेरे नवोदय के वीडियोज़ हैं उनको देख लीजिएगा, ठीक है। दशमलव हटा, दो संख्या है तो दो जीरो नीचे आ गया, ठीक है। अब पाँच से हम काट देते हैं, फाइव वन जा फाइव, ये फाइव टू ज़ा टेन, ये बीस आ गया, ठीक है। तो ऊपर बचा एक, ठीक है, और नीचे आपका देखिए इसका तरीका क्या, हम गुणा नहीं करने जाएंगे, जितने जीरो हैं उतने जीरो लगा दीजिए आप, तो एक बटा दो हज़ार। तो हम ये देखते हैं कि तीसरे ऑप्शन में ये है, तो एक देखिए मिलान हो गया, ए का तीसरा, ए का तीसरा हमें मिल गया। लेकिन अगर आप ऑप्शन देख रहे हैं तो ऑप्शन एक दो तीन में ए का, ए का आपका ऑप्शन वन टू में तीसरा दिया हुआ है, ए का तीसरा, तो ये हमें पता चल गया हमें एक और दो में से ही कोई उत्तर इसमें है, ठीक है। लेकिन अभी अन्य प्रश्नों को भी हमें हल करना है। अब देखिए पच्चीस परसेंट ये दिया हुआ है, तो प्रतिशत के लिए मैंने जस्ट बताया था क्या करना है, तो एक बटा सौ से हम गुणा कर दें। अब देखिए पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौका, तो एक बटा चार आया। तो एक बटा चार किस ऑप्शन में है, पहले ऑप्शन में दिया हुआ है, तो हमें पता चल गया बी का जो है पहला ऑप्शन है, ठीक है। अब देखिए आगे हल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें देखिए आंसर मिल गया है बी का वन, बी का वन और ए का थ्री, केवल ये ऑप्शन नंबर वन में ही है। तो आंसर हमें मिल गया है कि पहला आंसर है, लेकिन जो मैं चाह रहा था कि आपको मेन तरीका आपको हल करके बताना है तो वो मैं बता दूं। अब देखिए इसके बाद सी वाले ऑप्शन में एक बटा दो प्रतिशत दिया हुआ है, ठीक है। तो हम वैसे ही करेंगे, एक बटा दो गुणे एक बटा सौ, तो कितना आ गया एक बटा दो सौ। तो इस तरह से देखिए सी का हमें उत्तर मिल गया, सी का चौथा है, ठीक है। और आखिरी में बचा पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर, ठीक है, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर। तो इसको कुछ नहीं करना है, हमें दशमलव हटाना है। दशमलव हटाए तो नीचे क्या आ गया एक हज़ार, क्योंकि कित दशमलव के बाद कितनी संख्या है तीन, तो हमने तीन जीरो डाल दिया, फोर वन जा फोर, और यहाँ देखिए आ गया फोर टू फिफ्टी, तो वन बाई टू फिफ्टी ये दूसरे वाले ऑप्शन में है। देखिए मैंने डायरेक्ट भाग किया है, अगर आपको भाग नहीं आता आप ऐसे भी भाग करके उत्तर निकाल सकते हैं। ये दो सौ पचासी आएगा बच्चों। तो इसका उत्तर हो गया आपका डी का उत्तर हो गया आपका दूसरा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दूसरे का पहला ऑप्शन जो है वो सही है, ठीक है। और देखिए आज का जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन हम लोग देखने जा रहे हैं।
बच्चों देखिए तीसरा क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ियां अगर विपरीत दिशा में गतिमान हों तो एक दूसरे को पार करने में 16 सेकंड का समय लेती हैं। ठीक है, इसके बाद है यदि वह एक ही दिशा में गतिमान हो तो 2 मिनट 24 सेकंड का समय लेती हैं। तेज चलने वाली रेलगाड़ी धीरे चलने वाली रेलगाड़ी से कितने प्रतिशत तेज चल रही है। अब देखिए ये सवाल मैं बेशक आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, और इसके बाद मैं एक सवाल आपको दूंगा, आपको कमेंट सेक्शन में उसको हल करके बताना होगा कि उसका आंसर कितना आएगा। ठीक है, नहीं आएगा तो मैं उसका उत्तर ज़रूर बताऊंगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो। ठीक है, तो आइए इसको देखिए कैसे समझते हैं, पहले समझने का प्रयास कीजिए सवाल कैसे किया जाएगा ये वाला। देखिए एक कंडीशन दिया हुआ है कि एक ट्रेन इधर से जा रही है, एक ट्रेन इधर से जा रही है। ठीक है, तो अगर विपरीत दिशा में जाती हैं तो वो 16 सेकंड में एक दूसरे को पार कर लेंगे, मतलब दोनों को एक दूसरे की लंबाई को ही पार करना है। ठीक है, तो हम दोनों की लंबाई को मिलाकर मान लेते हैं कि दोनों ट्रेनों की जो लंबाई है वो है आपकी m, ठीक है, ए मीटर, सॉरी ए ए मान लेते हैं, ए मीटर। क्लियर है, ए मीटर हमने मान लिया। ठीक है, तब अब ये बताइए कि जब आप ये मान लीजिए आपका दोस्त इधर से दौड़ रहा है, इधर से एक दूसरा दोस्त दौड़ के आ रहा है, ठीक है, अब दोनों एक दूसरे को तेज़ी से पार कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, इसलिए जो समय जो लग रहा है वो देखिए केवल 16 सेकंड का लग रहा है। अगर मान लीजिए आपका दोस्त भी इधर दौड़ रहा है और ये भी कर रहा है, तो एक की थोड़ी सी स्पीड जो है तेज़ दौड़ना, वो तेज़ दौड़ रहा है, क्रॉस करेगा लेकिन ज़्यादा समय लगेगा। ठीक है, तो वैसे ही अगर दोनों ट्रेन अगर एक ही दिशा में चलती हैं तो समय लगता है 2 मिनट और 24 सेकंड का। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि क्यों देर में करेंगे। ठीक है, एक चीज़ देखिए दोनों में समान है कि जब भी इधर से क्रॉस कर रहे हैं या इधर से क्रॉस कर रहे हैं, दूरी देखिए जो एक दूसरे को पार करने की दूरी है, अगर मैंने दोनों की जो लेंथ है, दोनों ट्रेनों की लंबाई को मान लिया ए मीटर, दोनों केस में दोनों का जो दूरी है वो सेम है बच्चों, ए मीटर है। इसी आधार पर ये सवाल हल होना है। बाकी आपको पता है सवाल जो फॉर्मूला है, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, दूरी बटा समय। तो बच्चों कई चीज़ें इंग्लिश में काफ़ी आसान होती हैं, जैसे स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो डिस्टेंस मतलब दूरी होता है और टी समय होता है, एस जो है स्पीड मतलब कि चाल होता है। तो ये भी कोई भी फॉर्मूला हम इस्तेमाल यहाँ पर इस्तेमाल कर लेंगे। ठीक है, अब हम यहाँ इसको हल कैसे करेंगे, अब देखिए हम मान ले रहे हैं जो तेज़ रेलगाड़ी चल रही है, तेज़ रेलगाड़ी, मैं पूरी चीज़ें नहीं लिखूंगा, शॉर्ट में लिख देता हूँ। तेज़ रेलगाड़ी की जो चाल है वो हमने मान लिया है आपकी x मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, अगर इंग्लिश में कहें तो मीटर पर सेकंड, बस मैं लिख दे रहा हूँ x है। ठीक है, और जो धीरे चल रही है, जो धीरे रेलगाड़ी चल रही है उसकी चाल हमने मान लिया है y मीटर पर सेकंड।
इसको बच्चों थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा क्योंकि इस तरह के प्रश्न आते हैं और फिर परीक्षा में परेशान करते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए जब भी ऐसा हो बच्चों, देखिए जब विपरीत दिशा में हो, ठीक है, तो तेज़ी से एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ठीक है, और तब इनकी क्या हो जाएगी, आ, आपकी सापेक्ष चाल, रिलेटिव स्पीड, दोनों को हमें जोड़ देना है। और जब एक ही दिशा में हो, जब एक ही दिशा में हो तो सापेक्ष चाल को क्या करना है, घटा देना है रिलेटिव स्पीड को। तो अब यहाँ मैं लिखने जा रहा हूँ कि दोनों की चाल को साथ, जैसे दूरी हम साथ में ले रहे हैं वैसे ही चाल को भी अब साथ में लेंगे, ठीक है। तो सापेक्ष चाल या इंग्लिश में कहें तो रिलेटिव स्पीड। बच्चों ध्यान रखिए कि आप बेहतरीन स्कूलों में पढ़ने जा रहे हैं तो आपको इंग्लिश का ध्यान रखना, क्योंकि अंग्रेजी में ही किताबें आपको कक्षा नौ से पढ़नी है, ठीक है। तो आप परेशान ना हो, अगर आप आईआईटी, मेडिकल, एमबीबीएस किसी भी तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ इंग्लिश में ही किताबें मिलेंगी पढ़ने को। तो आप इंग्लिश से भागिए नहीं, इंग्लिश को दोस्त बनाइए अपना, ठीक है। हिंदी में कर, करते रहिए, ज़्यादा दिक्कत है हिंदी में करते रहिए, लेकिन इंग्लिश पढ़ना है ये दिमाग में बना के चलिएगा। तो सापेक्ष चाल अगर वो एक ही दिशा में है, ये विपरीत दिशा में लिख देता हूँ, विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में है, तो सापेक्ष चाल उनकी हो जाएगी x प्लस वाई, मात्रा वही मीटर पर सेकंड हम लगा सकते हैं, ठीक है। अगर ये सेम वही दिशा हुई, एक ही दिशा में, एक दिशा में अगर जा रहे हैं तो, तो सापेक्ष चाल हो जाएगी आपकी x माइनस वाई। मैंने मान लिया है कि x जो है बड़ा बड़ी स्पीड से चल रहा है, मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। अब हमें देखिए स्पीड हमने मान लिया ये हो गई हमारी, ठीक है। अब हमें पता है कि दोनों ट्रेनों की लंबाई कितनी है, ए मीटर है। तो आपको पता है कि दूरी बराबर क्या होगा, आ, दूरी बराबर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए यहाँ पर, तो समय गुणे स्पीड, समय गुणे चाल, ठीक है। तो मैं पहला इक्वेशन देखिए बनता है इसका, पहला वाला ले लेता हूँ, सापेक्ष चाल गुणे समय कितना लग रहा है, जब विपरीत दिशा में तो समय कितना लग रहा है आपके सामने है, समय लग रहा है हमारा 16 सेकंड का, ठीक है। तो 16 से गुणा कर दें, ठीक है, बराबर ए, दूरी वही है, ठीक है। और दूसरे में समय कितना लग रहा है, दो मिनट चौबीस सेकंड का, तो दो मिनट को हम क्या करेंगे, सेकंड में बदल लेंगे, तो एक मिनट में साठ सेकंड, तो दो मिनट में एक सौ बीस सेकंड, एक सौ बीस और चौबीस, एक सौ चवालीस सेकंड, ठीक है। वही चीज़ मैं यहाँ लिखने जा रहा हूँ, एक्स माइनस वाई गुणे एक सौ चवालीस बराबर ए। अब ये देखिए दो इक्वेशन हमारे पास बने, ठीक है। अब हम देख रहे हैं यहाँ पे भी ए, यहाँ पे भी ए, यानी कि ये एक दूसरे से बराबर हैं, ठीक है। तो हम इसको बराबर इक्वेट कर दें, x प्लस वाई गुणे सोलह बराबर एक्स माइनस वाई गुणे एक सौ चवालीस। अब कुछ नहीं करना है, ये क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम लगा के हम सोलह को नीचे ले आएंगे, ठीक है। तो x प्लस वाई बराबर, ये देखिए सोलह जब इसके नीचे आएगा तो ये नौ बार में कट जाएगा, ठीक है। तो नौ आ गया यहाँ पर, तो नौ को ब्रैकेट हम खोल रहे हैं तो गुणा कर दे रहे हैं nine x minus nine y, ठीक है। अब क्या करना है हमें कि x को इधर ही रहने तो y वाले को इधर ले आए क्योंकि ये प्लस में है, और x को उधर ले जाएं, ठीक है। तो y प्लस नाइन वाई, आपको पता है जो संख्या इधर आती है या उधर जाती है उसका मा जो प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस हो जाता है, ये प्लस है तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए टेन वाई बराबर एट एक्स, ठीक है। इसको पलट के लिख देता हूँ ताकि आपको इजी दिखे ये। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एट एक्स बराबर टेन वाई, ठीक है। अब फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, y को इसके नीचे ले आ रहे हैं और आठ को इसके नीचे, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम कई वीडियोस में मैंने बताया हुआ है, चेक कर लीजिएगा बच्चों उसको। दस बटे आठ। अब हमें देखिए इसका रेशियो पता चल गया कि x बटा वाई जो है वो है आपका दस बटे आठ। और सवाल क्या पूछ रहा है, तेज चलने वाली रेलगाड़ी धीरे चलने वाली रेलगाड़ी से कितने प्रतिशत तेज चल चल रही है। तो हमें यहाँ पर देखिए केवल प्रतिशत से मतलब था, प्रतिशत किसके कंपेयर में निकालना है हमें, जो धीरे चल रही है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों का माइनस ले लेंगे, दोनों की चाल यहाँ रेशियो इसका साथ दिया हुआ है तो माइनस कर देंगे। दस में से आठ गया, ठीक है, दो हो गया, और नीचे जो है आपकी जो धीरे रेलगाड़ी चल रही है उसके कंपेयर में निकालना है गुणे सौ, ठीक है। तो ये कितना आ गया, दो बटे आठ गुणे सौ, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फोर वन जा फोर, और ये पच्चीस। तो आपका देखिए उत्तर जो आ गया पच्चीस परसेंट। इस तरह से ये बच्चों ये सवाल हल होना था, तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है वो सही है। अब देखिए मैं आपको एक सवाल देने जा रहा हूँ, ठीक है। इसको आपको ये हल करके मुझे इसका ऑप्शन ये आंसर बताना है कि क्या आएगा, नहीं आएगा तो मैं इस सवाल को नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर एक्सप्लेन करूंगा। अगर आप कमेंट में लिखते हैं कि नहीं सर ये सवाल अभी नहीं आ रहा है तो इसे बता दीजिए, तो मैं ये बता दूंगा बच्चों। इस सवाल को देखिए अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में बता देता हूँ। सवाल है कि दो एक ही two identical trains take three second to pass one another when going in opposite direction. अगर वो विपरीत दिशा में जाती हैं, ठीक है, तो एक दूसरे को पास करने में तीन सेकंड का समय लगता है, ठीक है, ये आप नोट कर लीजिएगा। दूसरा है but only two but only two point five second if the speed of one is increased by fifty percent. और अगर एक ट्रेन की गति, मान लीजिए ये ए ट्रेन है, इसकी गति पचास परसेंट बढ़ा दी जाए, स्पीड बढ़ा दी जाए, तो केवल दो दशमलव पाँच सेकंड का समय लेती हैं। देखिए मतलब यहाँ तीन सेकंड, यहाँ दो दशमलव पाँच सेकंड, ठीक है। फिर है the time one would take to pass the other when going in the same direction at their original speed is. तो समय कितना लगेगा अगर वो एक ही दिशा में जा रहे हों। ठीक है, बस ये सवाल है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। फिर मैं बता दे रहा हूँ कि the time one would take to pass the other when going in same direction at their original speed. अगर जो इनकी पहले की रफ्तार थी, मतलब ये वाली रफ्तार थी जब बढ़ाई नहीं गई, अगर वो एक ही दिशा में जा रहे हों, एक ही दिशा में जा रहे हों, ठीक है, तो जो स्पीड, ज़्यादा स्पीड में ट्रेन चल रही है उसे कितना समय लगेगा। ठीक है, ये सवाल है बच्चों। तो अगर आ, आता है तो इसको हल कर लीजिएगा और जैसा हो इसका उत्तर बताने का प्रयास कीजिए। मैं ऑप्शन दे दे रहा हूँ आपको, ठीक है, ऑप्शन मैं दे दे रहा हूँ आपको। इसमें ऑप्शन नंबर ए ले लीजिए आप दस सेकेंड, ऑप्शन बी ले लीजिए आप बारह सेकेंड, ऑप्शन सी ले लीजिए आप पंद्रह सेकेंड, ठीक है, और ऑप्शन डी ले लीजिए आप अठारह सेकेंड। ठीक है, तो इसको आप ऐसा नहीं कि आप ऑप्शन चल के बस लिख दीजिएगा, मुझे आ, मेरा मकसद है आप इसको समझें। ठीक है बच्चों, अब हम लोग मिलेंगे बच्चों नेक्स्ट वीडियो में कुछ और बेहतरीन सवालों के साथ, और उसको मैं हल करके सही तरीके से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। Thank you, thank you very much.